तो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप 2024-25 में केनरा बैंक में DBT link कैसे करेंगे। DBT link करने का जो प्रोसेस है टोटली ऑनलाइन प्रोसेस है। DBT link करने के लिए आप लोगों को बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरह का फिजिकल फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग ऑनलाइन घर बैठे अपने मोबाइल से ही DBT link कर सकते हैं। तो यहाँ पर DBT link करने के लिए आज के समय में बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि किसी भी तरह का सरकारी सब्सिडी लेने के लिए जैसे पीएम किसान सम्मान निधि योजना का पेमेंट हो गया या फिर पेंशन का पेमेंट हो गया या फिर गैस का सब्सिडी हो गया, इस तरीके से सरकारी तरफ से पैसे लेने के लिए आपके खाते में DBT link होना बहुत ही ज़रूरी है। क्योंकि आज के समय में केवल जो है कि अकाउंट नंबर के थ्रू पेमेंट नहीं आ रहा है, बल्कि आधार नंबर के थ्रू पेमेंट भेजा जा रहा है। तो ऐसे केस में अगर आपके खाते में DBT link नहीं रहेगा तो आपके खाते में सब्सिडी की राशि अमाउंट क्रेडिट नहीं होगा। तो यहाँ पर DBT link करने का npci की तरफ से एक नया जो है कि पोर्टल लॉन्च किया गया है, एक नया सर्विस लॉन्च किया गया है, जिसके तहत आप लोग ऑनलाइन ही अपने खाते में DBT link कर सकते हैं। अब ऑनलाइन DBT link करने के लिए सिंपली आप लोग क्रोम पर ओपन करेंगे npci। जैसे npci लिख करके सर्च करेंगे तो यहाँ पर फर्स्ट लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर एक लिखा हुआ है टर्म कंज्यूमर, ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कंज्यूमर लिखा हुआ है। इसके सामने सिंपली प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से ओपन होगा ऑप्शन। इसके बाद यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है भारत आधार सीडिंग इनेबलर, ठीक है, BASE, ठीक है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग। और बता दें कि आप यहाँ पर अगर आधार सीडिंग कर लेते हैं और आपका आधार सीडिंग हो जाता है तो आपका DBT link भी आपके खाते में हो जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर आप लोग को कैसे करना है, तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर आधार नंबर देना है। यहाँ पर सबसे पहले आप लोग को आधार नंबर देना है। इसके बाद अगर आपको खाते में DBT को लिंक करना है, यानी DBT इनेबल करना है, आधार सीडिंग करना है, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। नहीं तो अगर पहले से आधार सीडिंग है तो डी सीडिंग करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोग यहाँ से सिंपली बैंक सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर बैंक लिख करके आ जाएगा। तो केनरा बैंक का करना है, केनरा बैंक यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर यहाँ पर, ठीक है, अकाउंट नंबर यहाँ पर डालेंगे, दोबारा से कंफर्म करेंगे अकाउंट नंबर। इसके बाद सिंपली ये जो कंसेंट आप लोग को दिख रहा है, इस कंसेंट पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। इसके बाद सिंपली यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिख रहा है, कैप्चा कोड को यहाँ पर इंटर करेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं सारा डिटेल यहाँ पर फिलअप कर लेता हूँ, इसके बाद आगे का प्रोसेस आप लोगों को बताता हूँ। इसके अलावा एक और ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को मिल जा, मिल जाता है सीडिंग टाइप में। सीडिंग टाइप में आप लोग को तीन ऑप्शन मिलता है। इन तीनों में से आप किस में करना चाहते हैं ये आप लोग को बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही ज़रूरी यहाँ पर आप लोग को सेलेक्ट करना रहता है।
जैसे कि फर्स्ट वाले में लिखा हुआ है फ्रेश सीडिंग। फ्रेश सीडिंग अगर आप इसमें पहली बार सीडिंग करने जा रहे हैं, आपके खात आपका जो आधार नंबर है किसी भी जो है कि खाते में लिंक नहीं है, सीडिंग नहीं है, तो फ्रेश सीडिंग पर क्लिक करेंगे, ठीक। और यहाँ पर अगर सेकंड पर देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ movement with in the same bank account with another account, ठीक है। यानी कि अगर आपका जो है कि केनरा बैंक में पहले आधार सीडिंग था और उस सीडिंग को हटा करके आप किसी दूसरे केनरा बैंक अकाउंट में आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप लोग सेकंड पर क्लिक करेंगे। लेकिन किसी एक बैंक से हटा करके दूसरे बैंक में अगर आप शिफ्ट कर रहे हैं अपना DBT, ठीक है, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। लेकिन मेरे केस में मैं जो है कि फ्रेश सीडिंग कर रहा हूँ तो सिंपली यहाँ पर जो फ्रेश सीडिंग लिखा हुआ है इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। इसके बाद जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएगा, तो सिंपली नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ से एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो आप लोग को थोड़ा सा वेट कर लेना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी एपीआई सर्विस not available बता रहा है, लेकिन बता दें कि अभी देखिए सर्वर डाउन होने की वजह से हो रहा है, क्योंकि अभी इकलौता जो है कि यहाँ पर सिस्टम लॉन्च किया गया है npci की तरफ से, तो अभी इसका सर्वर डाउन है। जब आप शाम को करेंगे तो ये काम करने लगेगा। फिलहाल इसका सर्वर डाउन है जिसके वजह से अभी ये कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो आपको अभी अगर जो है कि केनरा बैंक में DBT link कराना है तो आप लोग 100% शाम को ट्राई कीजिए, आपका ये प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा और आपका DBT link हो जाएगा बैंक बिना जाए हुए, ठीक है। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को हेल्प मिला होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।